वालेकुम सरकाल वाई वॉप आप सभी बहुत अच्छ होगे हैं हम भी बहुत अच्छ हैं मैं हुरानी और आप देख रहे हैं हिंदुस्तानी कपल रियक्शन तो हम आगे आप लोगों के लिए एक न्यूव वीडियो लेका और इस वीडियो का टाइटल है है हजरत अलीजिन राच आप लोगों किस वीडियो को लाज तक जब देखते कि इस वीडियो के क्या वताएगि है इस वीडियो के टॉपिक पहली वर वीडियो बना रहा है सो बहुत जाए इन्फॉर्मेशन इस वीडियो के थ्रो मिलने आला है तो स्टार्ट करते भी ना किसी टाइम इसके तारीख में हजरत अली रजी आलाहु तालाहु के बहुत से वाकियात मशहूर है आप शिर खुदा भी है आप दामद मुस्तफा भी है आप हैदर कर्रार भी है और आप साहिब जिल्फीकार भी है आप हजरत फातिमा के शोहर भी है और जन्द के नवजवानों के सरदार हसन और हुसेन के वालिद भी है बहादूरी में आपका इस रुवे जमीन पर कोई भी सानी नहीं था हजरत मौला अली हजरत मुहम्मद स्लिल्लाहुतालाली स्लिम के साथ जिस भी जंग में शर्कत करते और आपने उसमें अपनी काम्याबी को ही अपना मुकदर बनाया लेकिन आपकी कुछ जंगे ऐसी भी गुजरी है जिनको तारीख में बहुती कम लिखा गया है पैरे दोस्तों आज की सुडियो में हम आपको बैरुल अलम जो हजरत अली ने जिन्नातों के खिलाफ लड़ी थी इस जंग में मौला अली ने 20,000 जिन्नातों का कतल कर दिया था और बहुत से जिन्नातों को इसलाम के दाएरे में दाखिल कर दिया था यानि के बहुत से जिन्नातों को कलमा पड़ा कर मुसल्मान बना दिया था ये वीडियो बहुती खास है तो आप लोग इस उडियो को आखिर तक जरूर देखे अगर आपको भी हज़रत अली रदिया लाहु ताला नहो से महबत है तो आप इस उडियो को दिल से एक लाइक जरूर करें तो आईए दोस्तो शुरू करते है प्यारे दोस्तों, हजरत अबु साद खुद्री रदी अल्लाह तालानों से र्याएत है एक मरतबा आ लगा के प्यारे नभी हजरत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लिलाह तालाह ले वस्लem जंग से वापस आ रहे थे तो एक उजार बस्ती से गुजरे आप शल्लाह तालाह तालाह ही है जिसमें वो जिन रहते हैं जिनको हजरत सुलिमान भी काबू में नहीं कर सके थे और कहा कि यही वो जगा है जहां से तबय यमानी गुजरा था और उनके 10,000 सिपाहियों को जिन्नातों ने इसी जगा पर मार डाला था यह सुनकर अल्ला के पर आपका काफिला वही पर ठहर गया फिर आल्ला के रसुल सब्सक्राइब ने अपने सहाबा इकराम रजी आल्लाहु ताला नहुं से फरमाया कि आप मेंसे 10 आदमी जाकर जिन्नों के कुए से पानी ले कर आओ आप शल्लालहु अबुलास सहाबी थे वो पीछे हटने के बजाए आगे बढ़ते गए और थोड़ी ही देर में जाकर वो शहीद हो गए इतने में हज़रत जिब्राईल अलियससलाम नाजिल हुए और उन्होंने अल्ला के पेगंबर हज़रत मुहम्मद स्लिल्लाहु ताला अल्यूसलाम से कहा आए ल्ला के नभी किसी और को भीजने के बजाए आप इल्म देखर अली इब्न अबु तालिप को भीजिये ये सुनकर आप स्लिल्लाहु तालयूसलाम ने अल्यूसलाम ने अधरत अल्यूसलाम को जाने का हुकम दिया लिहाजा फिर आपके हुकम के मताबिक हजरत अली शरी खुदा जिन्नातों के उस कुवे की तरफ रवाना हो गए ये देखकर अल्ला के पेगंबर हजरत मुहम्मद ने दस्ते दुआ बुलंद की और अल्ला ताला से ये दुआ फर्माई के या ल्ला हर बार की तरा इस बार भी आप हजरत अली को कामियाबी नसिफ फर्माइये फिर जब हजरत अली जैसे ही उस कुवे के पास पहुंचे फिर वही एक हटरनाक जिन कुवे से बाहर निकला और हुंकार बरने लगा ये देखकर शेरे खुदा ने फरमाया कि मैं अली इबन अभी तालीब हूँ, मेरा आमल जिननातों को काबू में करना है, इतना सुनते ही उस जिनने हजरत अली पर एक जोरदार हमला कर दिया, लेकिन आपने उसका वार अपने उपर नहीं होने दिया, और अपनी जुलफी कार से उस जिनन को दो तुकड़ों में बाढ़ दिया, यानि कि उस जिनन के दो तुकड़े कर दिये, इसके बाद उस कुए से आग के गोले निकलने लगे, और एक जबरदस्त शोर मचना शुरू हो गया, फिर देखते ही देखते, उस कुए से बेशुमार खौफनाक चहरे बा से पानी हासिल करने के लिए अपना बरतन डाल दिया, लेकिन जिननातु की तरफ से उस बरतन को कुए से बाहर वापस फेक दिया गया, ये देखकर फिर हज़रत अली रजिया लाहु ताला नहुने कुछ कलीमात पड़े और फिर कहा, मैं मुकाबले के लिए तयार हूँ, आ इस बार भी उस बरतन को जिननातों की तरफ से कुए से बाहर फेक दिया गया, इस तरह से हज़रत अली रजिया लाहु ताला नहुने तीन मरतबह अपने बरतन को उस कुए में डाला, मगर तीनों ही बार जिननातों की तरफ से उस बरतन को कुए से बाहर फेक दिया गया, ब अस्थाब ने ये रसी पकड़ ली और हजरत अली रदिया गिरी करने लगे इतने में सहाबा ने सुना कि उस कुए के अंदर से चीखने चिलाने की आवाजे आने लगी। फिर थोड़ी ही देर के बाद में कुए से ये सदाई कि या आली अलियासिलाम हम को पनाह दो ये सुनकर हजरत अली श्रीख खुदा ने फरमाया कि अगर तुम सब अपनी खैर चाहते हो तुम सब अपनी जान की अमानत चाहते हो तो कल्मा पढ़ लो और मुसल्मान हो जाओ औ और अमन हसिल कर लो ये सुनकर जिनात कल्मा पढ़ने के लिए राजी हो गए फिर हज़रत अली ने उन सबको कल्मा पढ़ाया और ओ मुसल्मान बन गए इसके बाद में कुए के अंदर रसी डाली गई फिर हज़रत अली शिरे खुदा 20,000 जिनातों का कतल करके और बहुत से ज जिनातों को मसल्मान बना कर कुए से बाहर निकलाए फिर हज़रत अली शिरे खुदा ने इसलाम कबल करने वाले जिनातों में से एक जिन को उनका सरदार मकरर कर दिया जिसका नाम जाफर जिन था इसका नाम पहले अरगवान जहीब था मगर बाद में ये जाफर जहीब के नाम से मशहूर हुआ तारीख में मिलता है कि जब हजरत अली के लखते जिगर हजरत इमाम हुसेन रजी आलाहु नहीं इस तगासा बुलंद किया तो इस वक्त तमाम अंबिया इक्राम और फरिश्टों की जमात जिन्नात और दीगर ना नजर आने वाली मखलूग भी हजरत इ जिन्नातों का एक गिरुह भी इमाम हुसेन की मदद करने करभला के मैदाने पहुंचा था और जिन्नातों की गिरुह का जो सर्दार था वो यही जाफर जाहिब नामी जिन्नो का सरदार था जिसको हजरत अली कलमा पढ़ा कर मसल्मान बना e जिन्न अपनी तاج पोशी का जश इसमनों ने घेर लिया है इतना सुनते ही जाफर जाहिब नामी जिन अपने तमाम काम छोड़कर हजरत इमाम हुसें की मदद के लिए करबला के मैदान में पहुंच गया इसमनाना के दीन की खातिर ये कुर्बानी लाजमी देनी होगी पहरे दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी अगर पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक आप वीडियो को शीयन के कशिडर के मतलब बार छूरी झाली कुछ नहीं को मिलता है जब उनकी कोई नई स्टोरी हम सुनते हैं और जिन्नों के साथ उनकी लडाई होना वह कितने जादा पावर्फूल थैं आप लोग अंदाजा सकते हो अगर आप इस वीडियो पे नियू होगे तो इस वीडियो को लाइक कर देना एंच चैनल को सब्सक्राइब करके बैल नौटिफिकेशन और पर सब्सक्राइब करें मैं ते नेक्स वीडियो में तब तक ये बाय और लव वी कैस